हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं SSC GD के लिए सेफ स्कोर के बारे में कि जिन बच्चों का एग्ज़ाम हो चुका है तो उनके लिए से जो SSC GD के अंदर सेफ स्कोर क्या रह सकता है और जो प्रीवियस कट ऑफ गई थी फिजिकल के लिए और जो फाइनल कट ऑफ गई थी मेल एंड फीमेल की, तो उसके बारे में बात करेंगे। और मतलब 2022 के अंदर और 21 के अंदर जो फॉर्म फिलअप किए गए थे और कट ऑफ क्या गई थी और अब की बार कट ऑफ क्या जा सकती है, तो इन सभी बातों का डिस्कशन इस वीडियो के अंदर करेंगे। तो अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन की घंटे को प्रेस कर ले ताकि आपको SSC GD एंड कोई भी गवर्नमेंट जॉब हो उसकी इन्फॉर्मेशन और अपडेट है वो सबसे पहले आपको इसी चैनल पर देखने को मिलती है। तो सर्वप्रथम बात करते हैं तो आपकी जो SSC GD की जो भर्ती है उसके बारे में आपकी जो OBC, EWS, general category और एससी एसटी की एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ है उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो सर्वप्रथम बात करते हैं हम जब आपकी जो यानी जो पीछे जो भर्तियां हुई थी 2021 के अंदर, 2022 के अंदर और दो, अब जो 2024 के अंदर भर्ती होगी उसकी फॉर्म फिलअप के बारे में बात करते हैं। तो 2021 के अंदर आपकी जो टोटल वैकेंसी थी पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर वैकेंसी थी, पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर वैकेंसी थी और टोटल फॉर्म है वो इकहत्तर लाख छियासठ हज़ार उनसठ फॉर्म है वो फिलअप किए गए थे, ठीक है। और 2022 के अंदर पचास हज़ार एक सौ सतासी वैकेंसी थी और चौवन लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ अड़तीस फॉर्म फिलअप किए गए थे। 2024 के अंदर यानी छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस टोटल वैकेंसीज हैं और आपके सैंतालीस लाख है वो फॉर्म फिलअप किए गए हैं, फॉर्म भरे गए हैं, ठीक है। अगर अब बात करें अगर कट ऑफ परसेंटेज की, क्योंकि 2021 के अंदर जो आपका एग्ज़ाम होता था वो 100 नंबर का होता था और 2022 की 2022 की जो भर्ती हुई थी उसके अंदर आपका जो एग्ज़ाम हुआ वो 80 नंबर का हुआ, ठीक है। और 2021 में हुआ था 100 नंबर वाला, ठीक है। तो वो पैटर्न चेंज कर दिया था गया 2022 के अंदर कर दिया गया था। तो अब 2024 के अंदर भी वही आपका 80 क्वेश्चन वाला जो पैटर्न है, ठीक है, यानी 160 नंबर का 2022 में 160 नंबर का आपका एग्जाम हुआ था, ठीक है। तो 2021 में जो अगर परसेंटेज ऑफ कट ऑफ की बात करें तो इसमें मतलब 2022 की तुलना में जो 21 जो 2021 की कट ऑफ कट ऑफ परसेंटेज है वो कम रही थी, यानी 2022 में वैकेंसी ज़्यादा थी, पचास हज़ार एक सौ सतासी वैकेंसीज थी और फॉर्म फिलअप भी आपके हैं वो कम थे 2021 की तुलना में। लेकिन फिर भी यानी 2021 के अंदर वैकेंसी कम थी और फॉर्म फिलअप बहुत ज़्यादा थे, लेकिन जो कट ऑफ परसेंटेज है वो 2022 की तुलना में कम रहा था, है ना। यानी इसका कहने का मतलब है कि 2021 की जो कट ऑफ है वो कम हुई थी 2022 की तुलना में, है ना।
यानी 2022 में फॉर्म फिलअप भी कम थे, वैकेंसी भी ज़्यादा थी। और इसका उल्टा हुआ था 2021 में, यानी वैकेंसी कम थी, फॉर्म फिलअप बहुत ज़्यादा थे, तो यानी आधी वैकेंसी थी तो फॉर्म फिलअप बहुत ज़्यादा थे। लेकिन इसलिए जो कैंडिडेट करें कि आपकी बार वैकेंसीज कम है, फॉर्म बहुत ज़्यादा हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं है, वो पेपर पे डिपेंड करता है आपके पेपर का लेवल कैसा है, ठीक है। यानी पेपर का लेवल इजी है तो कट ऑफ डेफिनेटली बढ़ेगी, लेकिन पेपर का लेवल मीडियम है तब आपकी जो कट ऑफ है वो ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, मतलब कट ऑफ है वो कम रहने के चांस रहते हैं। तो यानी फॉर्म फिलअप पर डिपेंड नहीं करता है, वो आपके पेपर पे ही डिपेंड करता है कि आपका जो पेपर का लेवल है वो कैसा है, इजी लेवल है आपका मॉडरेट लेवल है, ठीक है। तो इसलिए पेपर के लेवल पर डिपेंड नहीं करता है, है ना। तो जो कैंडिडेट कह रहे हैं कि मतलब फॉर्म फिलअप बहुत ज़्यादा है, वैकेंसीज बहुत कम है, तो वो ऐसे कोई बात नहीं है कि आपकी जो कट ऑफ है वो फॉर्म फिलअप पे डिपेंड ही नहीं करती, यानी आपके एग्ज़ाम पैटर्न पे डिपेंड करती है, क्योंकि जिन बच्चों की तैयारी होती है तो वही अच्छा एग्ज़ाम कर पाते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट बात करें, आपका नेक्स्ट है आपके जो कट ऑफ के बारे में बात करते हैं। 2022 के अंदर जो SSC GD physical की जो कट ऑफ क्या गई थी, तो SSC GD की जो 2022 की जो फिजिकल की कट ऑफ गई थी वो आप देख सकते हैं कि मेल की देख सकते हैं जनरल कैटेगरी की गई थी एक सौ तेईस पॉइंट सेवन वन और ओबीसी की गई थी एक सौ इक्कीस पॉइंट वन जीरो और ईडब्ल्यूएस की गई थी एक सौ बीस पॉइंट चार नौ और एससी की गई थी एक सौ नौ पॉइंट नौ तीन और एसटी की गई थी एक सौ तीन पॉइंट आठ जीरो। अगर फीमेल की बात करें तो फीमेल की जनरल कैटेगरी की गई थी एक सौ इक्कीस पॉइंट छः आठ, ओबीसी की गई थी एक सौ सत्रह पॉइंट छः दो और ईडब्ल्यूएस की गई थी एक सौ सत्रह पॉइंट जीरो दो, एससी की गई थी एक सौ चार पॉइंट सात तीन और एसटी की गई थी एसटी फीमेल की तिरानवे पॉइंट तीन जीरो, है ना। तो ये SSC GD दो हज़ार की बाईस की जो फिजिकल की कट ऑफ है वो रही थी, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि आपकी जो कट ऑफ है फिजिकल की, उस इसमें पचास हज़ार प्लस वैकेंसीज थी और इसकी कितनी जो कट ऑफ है इतनी हाई गई थी, ठीक है। और फॉर्म फिलअप वो 2021 की तुलना में भी कम थे, लेकिन 2021 में कट ऑफ परसेंटेज है वो 2022 की तुलना में कम रहा था, है ना। तो फिर नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट है अब की बार जो 2022 की जो फाइनल कट ऑफ क्या गई थी, जो SSC GD 2022 है उसकी जो फाइनल कट ऑफ है वो क्या गई थी। तो इसमें आप देख सकते हैं कि यूआर कैटेगरी की एक सौ उनचालीस पॉइंट तीन दो, ओबीसी की एक सौ सैंतीस पॉइंट छः चार, ईएसएम की इकहत्तर पॉइंट आठ तीन, एसटी की एक सौ तेईस पॉइंट जीरो चार, एससी की एक सौ सत्ताईस पॉइंट तीन तीन और ईडब्ल्यूएस की एक सौ छत्तीस पॉइंट सात पाँच है वो कट ऑफ है वो आपकी जो मेल फाइनल मेल की फाइनल कट ऑफ हो गई थी, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि जो SSC GD 2022 की जो फाइनल कट ऑफ है वो बहुत ज़्यादा गई थी और फॉर्म फिलअप भी बहुत कम थे 2021 की तुलना में और वैकेंसीज भी ठीक ठाक थी, तो पचास हज़ार प्लस वैकेंसीज 2022 के अंदर थी, ठीक है। फिर बात करें अगर फीमेल की, फीमेल की जो फाइनल कट ऑफ है वो क्या गई थी, तो फीमेल की जो फाइनल कट ऑफ है वो गई थी यूआर कैटेगरी की तो गई थी एक सौ सैंतीस पॉइंट आठ सात, ओबीसी की एक सौ पैंतीस पॉइंट नौ पाँच, एसटी की एक सौ पंद्रह पॉइंट एक आठ और एससी की गई थी एक सौ इक्कीस पॉइंट तीन एक और ईडब्ल्यूएस की गई थी एक सौ तैंतीस पॉइंट चार पाँच कट ऑफ हो गई थी, ठीक है। तो आपका जब एग्ज़ाम होता है तब यदि आपने मतलब एग्ज़ाम के बाद आपका जो नॉर्मलाइजेशन होता है, है ना, यानी जब आपका एग्ज़ाम आपका एग्ज़ाम देने के बाद आपका जब रिजल्ट आता है और जब आपके जो नंबर दिए जाते हैं वो नॉर्मलाइजेशन के साथ दिए जाते हैं, है ना। तो नॉर्मलाइजेशन हो मतलब उन्हीं बच्चों के नंबर बढ़ेंगे जिन बच्चों की शिफ्ट है वो हार्ड थी, ठीक है, और उस बच्चे ने ज़्यादा क्वेश्चन गलत नहीं किए थे, है ना, मतलब जितने भी क्वेश्चन किए थे ऑलमोस्ट वो करेक्ट ही किए थे, ठीक है, मतलब उसकी एक्यूरेसी मतलब ज़्यादा थी, है ना, और जिसकी शिफ्ट है वो मतलब थोड़ी हार्ड थी, तो उन्हीं बच्चों के नंबर वो बढ़ने के चांस है वो जो फिजिकल के लिए जो यानी जो नंबर छोड़े जाते हैं SSC GD के द्वारा, तो उसमें नॉर्मलाइजेशन के साथ ही नंबर दिए जाते हैं, ठीक है। तो उसमें जो नंबर आपको दिखाई देते हैं तो वो नॉर्मलाइजेशन किए हुए नंबर ही होते हैं, ठीक है। तो इसमें जिन बच्चों के यानी जिन बच्चों की एक्यूरेसी और मतलब जिनकी शिफ्ट हार्ड थी तो उनके नंबर बढ़ने के चांस बहुत ज़्यादा रहते हैं, और जिनकी मतलब इजी शिफ्ट थी और उसकी एक्यूरेसी भी बहुत कम थी तो उसके मतलब आपके बहुत कम नंबर है वो बढ़ पाते हैं और कईयों के तो नंबर बढ़ते भी नहीं हैं, ठीक है। तो तो नॉर्मलाइजेशन का मतलब ये होता है कि मतलब आपकी शिफ्ट पर डिपेंड करता है आपका पेपर कैस पेपर का लेवल कैसा था और आपके कितने नंबर है वो बढ़ने चाहिए, ठीक है। तो ये फिर बात करें अगर अब की बार जो SSC GD के लिए एक्स मतलब कितना सेफ स्कोर रहेगा, ठीक है। तो SSC GD के अंदर यानी आपके SSC GD के अंदर बात करें तो यानी आपका जो फिजिकल के लिए जो कट ऑफ रही थी ना 2022 के अंदर जो फिजिकल के लिए कट ऑफ रही थी ना, यदि उसके आसपास यदि आपके नंबर बन रहे हैं, है ना, 2022 के अंदर जो फिजिकल की जो कट ऑफ रही थी यानी आपकी यानी बात करें अगर जो फिजिकल की, यानी अब की वर्ष आप कितने क्वेश्चन तक, आप कितने मार्क्स तक आपको पेपर करना चाहिए या मतलब कितने तक आपके होने ही अंक चाहिए। तो यानी यदि जनरल कैटेगरी में मेल के पास 125 के समथिंग यदि नंबर बन रहे हैं तो वो सेफ जोन के अंदर, क्योंकि आपका नॉर्मलाइजेशन भी होगा उसमें भी आपके नंबर बढ़ सकते हैं। और बात करें अगर ओबीसी की, तो ओबीसी का भी 125 के समथिंग होना चाहिए, क्योंकि ओबीसी और जनरल में आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिल नहीं मिलता है, एक दो नंबर का डिफरेंस है वो देखने को मिलता है। फिर बात करें अगर ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस में भी आपको 125 के समथिंग नंबर होने ही चाहिए, ठीक है। और एससी की बात करें तो एससी के अंदर 115 नंबर आपके आपका सेफ स्कोर सेफ जोन के अंदर रहने के लिए 115 नंबर तो आपके बनने ही चाहिए। और एसटी की बात करें तो एसटी के अंदर आपको 110 नंबर है वो बनने ही चाहिए, मतलब पेपर देने के बाद बनने चाहिए, बिना नॉर्मलाइजेशन के नंबर बता रहे हैं, यानी बिना नॉर्मलाइजेशन के इतने नंबर आपके आने ही चाहिए, तभी आप फाइनल कट ऑफ तक पहुंच पाओगे, ठीक है ना। तो अगर बात करें अगर फीमेल की, तो फीमेल के अंदर फीमेल जो जनरल है उसमें आपका 123 नंबर है वो आप सेफ जोन के अंदर है, 123 से समथिंग आपके आसपास नंबर बन रहे हैं, ठीक है। फिर बात करें अगर एक अगर फीमेल ओबीसी की, तो इसमें आपको यदि 120 नंबर बन रहे हैं तो आप सेफ जोन के अंदर हैं, आपको फाइनल कट ऑफ तक ये नंबर ले जाएंगे, बिना नॉर्मलाइजेशन के बता रहे हैं, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन होगा तो आपके नंबर बढ़ने के चांस रहते हैं, ठीक है। फिर बात करें अगर एस ई डब्ल्यू एस की, तो ई डब्ल्यू एस में भी यदि आपके 120 के समथिंग नंबर बन रहे हैं तब आप सेफ जोन के अंदर हैं। और बात करें अगर एस सी की, एस सी की यदि आपके 110 नंबर के समथिंग बन रहे हैं तब आप सेफ जोन के अंदर हैं। और अगर बात करें अगर एस टी की, तो एस टी के अंदर 100 नंबर यदि आपके बन रहे हैं तब आप डेफिनेटली सेफ जोन के अंदर हैं, आपको ये नंबर फाइनल कट ऑफ तक ले जाएंगे, है ना, क्योंकि आपके ये बिना नॉर्मलाइजेशन के नंबर बताए हैं और आपका जब नॉर्मलाइजेशन होगा तब आपके आपके नंबर बढ़े हुए मिलेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका जो SSC GD 2024 की जो फिजिकल के लिए कितने नंबर और फिजिकल और फाइनल के लिए कितने नंबर है वो सेफ रहेंगे, तो उसका आपका जो कट ऑफ का वीडियो है, ठीक है। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ताकि आपको कोई भी गवर्नमेंट जॉब आए और SSC GD से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन और अपडेट है वो आपको मिलती रहेंगी। और आपको क्लासेस भी है वो SSC GD कोई भी गवर्नमेंट जॉब हो उससे रिलेटेड है वो मिलती रहेंगी। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर लें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर लें, ताकि आपको जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। और यदि आपको कोई कन्फ्यूज़न है तो, तो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, प्रत्येक कमेंट को आपको रिप्लाई वो मिलेगा, ठीक है। और हमारे ऑफिशियल पेज को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, और यदि कोई कन्फ्यूजन हो तो आप वहाँ पर भी हमें पूछ सकते हैं। Thank you and जय हिंद।